हाय फ्रेंड्स, तो वैसे तो आप लोग को पता है कि सर्दियाँ आ गई हैं। सर्दियों में सूप कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, इसलिए आज हमने सोचा कि आज हम सूप बनाएं। सूप बनाकर आप लोग के बीच शेयर करें। तो आइए देर किस बात की, अब बनाना स्टार्ट करते हैं। सूप बनाने के लिए सबसे पहले हमें सब्जियों को ले लेना है। यहाँ पर हम तीन टमाटर मीडियम साइज़ का लिए हैं, एक मीडियम साइज़ की लौकी लिए हैं। इसे अच्छी तरह से धुलकर हम काट लेंगे। टमाटर को कट करके हमें दो भाग में कर लेना है। इसी तरह से सारे टमाटर को हम कट कर लेंगे। इसके बाद स्टोव पर हमें एक कढ़ाई रख देना है। उसमें हमें कटे हुए टमाटर को इस तरह से रख देना है। इसी तरह से सारे टमाटर को हम रख देंगे। अब इसी स्टेप पर हमें लौकी को कट कर देना है। लौकी को हम आधे भाग में कट कर देंगे। आप चाहें तो लौकी को छील भी सकते हैं, हम बिना छीले हुए लौकी का बना रहे हैं। छोटा-छोटा पीस बनाकर हमें इसी तरह से लौकी को ऐड कर देना है। इसे भी हम कढ़ाई में ऐड कर देने के बाद ऊपर से हम पानी को ऐड करेंगे। लगभग डेढ़ कप के बराबर हमें पानी ऐड करना है ताकि सब्जियां अच्छी तरह से उबल जाएं। अब इसी के ऊपर हमें लिड लगा देना है। लिड लगाकर लगभग चार मिनट के लिए छोड़ देना है। मीडियम फ्लेम करके हम चार मिनट तक छोड़ देंगे। अब यहाँ पर चार मिनट हो गए हैं, इसे ओपन करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सब्जियाँ बिल्कुल उबल गई हैं, ये सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब हमें इसी स्टेप पर फ्लेम को ऑफ कर देना है। अब हमें टमाटर की स्किन को निकाल देना है। एक एक करके सारे टमाटर की स्किन को हम इसी तरह से निकाल देंगे। इसके बाद छानकर हमें एक मिक्सर जार में इसे ऐड कर देना है। उबली हुई सब्जियों को हम जार में ऐड कर देंगे। इसके बाद इसे हम पीस लेते हैं। ग्राइंड करके बिल्कुल महीन कर देंगे। इसे हमें तब तक पीसना है जब तक अच्छा सा पेस्ट बनकर तैयार नहीं होता है। यहाँ पर देख सकते हैं पेस्ट रेडी हो गया है। एक बार आप लोग को दिखा देते हैं। अब हमें एक बड़ा सा बाउल ले लेना है। उसके ऊपर हमें बड़ी साइज़ की छन्नी को रखकर इसे छान लेना है। ये बहुत आसान तरीके से छन जाते हैं। इसे मिलाते हुए चम्मच की मदद से हम छान लेते हैं। मिलाते हुए चम्मच की सहायता से हमें फ्रेश जूस को बिल्कुल अलग कर लेना है छान कर। छानने से बड़े वाले पार्ट बिल्कुल आसान तरीके से अलग हो जाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जूस बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हमें एक कढ़ाई में एक बड़े चम्मच के बराबर घी ऐड करना है। अगर आपके पास बटर है तो उसे भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद इसमें हमें जीरा ऐड कर देना है। यहाँ पर हम एक चम्मच से थोड़ा सा कम साबुत जीरा ऐड कर देंगे।
बारीक कटी हुई लहसुन की कलियाँ ऐड कर देंगे। यहाँ पर हम छः दाने के बराबर लहसुन की कलियाँ लिए थे, इसे बिल्कुल हम बारीक कट कर देंगे। आधे इंच के बराबर बारीक कटा हुआ अदरक भी हम ऐड कर देंगे। इस तरह से सारी सामग्री को हमें तब तक भूनना है जब तक ये ब्राउन नहीं हो जाते हैं। अब इसी स्टेप पर एक चम्मच के बराबर हम लाल मिर्च के पाउडर को ऐड करेंगे। आधे चम्मच से थोड़ा सा कम हम काले मिर्च के पाउडर को ऐड कर देंगे। अब इसे भी हमें थोड़ी देर तक मिलाते रहना है। याद रखें, जब भी हम मसालों को ऐड करें तो फ्लेम को बिल्कुल लो कर दें। यहाँ पर ये भून चुका है। इसी स्टेप पर हमें जूस को ऐड कर देना है। टमाटर और लौकी की बनाई हुई प्यूरी को ऐड कर देने के बाद इसे एक बार हम मिला लेंगे। अब फ्लेम को हमें मीडियम कर देना है। सर्दियों में सूप बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। हफ्ते में एक या दो बार सूप को ज़रूर ट्राई करना चाहिए। इससे गले की समस्या, खांसी कम हो जाती है, थोड़ी बहुत राहत मिलती है। इस तरह से मिला देने के बाद अब इस पर हमें लिड लगा देना है। लिड लगा देने के बाद लगभग एक मिनट तक हम इसे छोड़ देंगे। अब एक मिनट हो चुका है, इसे ओपन करते हैं। एक बार इसे हम मिला लेते हैं, दिखा देते हैं आप लोगों को। थोड़ी देर तक इसे हम लगातार मिलाते रहेंगे। जब प्यूरी कुछ इस तरह से दिखने लगे तब इसी स्टेप पर हमें पानी को ऐड कर देना है। लगभग यहाँ पर हम डेढ़ कप के बराबर ही पानी ऐड करेंगे, हमें ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है। पानी को ऐड कर देने के बाद एक बार फिर से हम इसे मिला लेते हैं। मिला लेने के बाद अब ऊपर से हमें कुछ सामग्री को और भी ऐड करना है। हम स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। यहाँ पर हम सेंधा नमक ऐड किए हैं। एक छोटे चम्मच के बराबर हमें चीनी ऐड करना है। याद रखिए, अगर आपके पास काला नमक और गुड़ है तो उसे भी ऐड कर सकते हैं। इससे टेस्ट अच्छा आता भी है, साथ में इसके फ़ायदे भी हैं। अब इसे मिला लेने के बाद अब इस पर हम फाइनली लिड लगा देंगे। लिड लगाकर लगभग दो मिनट तक इसे हम छोड़ देंगे। इस स्टेप पर फ्लेम को हम बिल्कुल मीडियम रखेंगे। अब दो मिनट हो चुके हैं, दो मिनट बाद इसे ओपन करते हैं। अब इसे आप गर्मा-गर्म सर्व करें। इसी तरह से लौकी और टमाटर से बने हुए सूप को एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।